तो कैसे हो दोस्तों दोस्तों हमने शेम हीने पहले एक वीडियो डाली थी नापी को ठीक करने के लिए एक्वा प्रेशर बताया था उस वीडियो को रिजर्ट इतना अच्छा आया है कि के लोगों ने हमें कमेंट करके फीड़वेक दी है आप भी वो कमेंट जाकर चेक कर सकते हो तो चोटी सी वीडियो सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि वो वाला जो हमने तरीका बताया है एक्वा प्रेशर हाथ पर दोआरा है और पाउं के लिए है जिनकी नापी को शेम हीने जाए एक साल हो गया है वो दहीं वाले नुसके के साथ साथ वो भी करना स्टार्ट करें चोलो जिनने 15-15 साल पुरानी नापी है वो भी इसे एक्वा प्रेशर जरूर्ट साथ में करें इससे बहुत ही उनको हेल्प मिलेगी और उनकी नापी बिल्कुल ठीक हो जाएगी सबसे पहले जो पहला जो कमेंट है वो है गबाला पुरुशो थम जी हमें थेंक्यू लिख इलाज बताएं सालों से माइग्रेन की प्रॉलम है तो रुची जी सबसे पहले आपने हमें लिखा है कि वेरी नाइस इंफॉर्मेशन ठीक है तो थैक्यू सो मच जे सब जो वीडियो है जे सभी आपके लिए है आप इसे देखकर पूरा-पूरा फाइदा लीजिए और दमाग की जो कमजोरी होती है इसकी वज़ा से हमें माइग्रेन की प्रॉलम होती है आप हमारी वीडियो देख सकते हो उसमें आपने करना क्या है कि एक कप दूद लेकर उसमें अक्रोट और सौगी को साथ में उबालने और उबालने के बाद जब थंडा हो जाए तो उसमें मिश्री जो धागे वाली मिश्री आती है, वो डाल कर आप थोड़ा उसे मीठा कर सकते हैं, अगर आप मीठा नहीं डालना चाहते हैं, तो मीठा ना डालें, इसे आप कम से कम 3 से 4 दिन लो, आपकी जितनी भी दमाग की कमजोरी है, सब ठीक हो जाएगी, इसके साथ जो माईग लिखा है जो वेरी अमेजिंग थेंक्यू सो मच सर जी देखें दोस्तों ये वीडियो बनाने की बात नहीं है जे बहुत ही अच्छे रिजट होते हैं जब हम इसे प्रेस करते हैं हाथ वाला कोई भी प्रेस ले लो जे सर के लिए होता है और हां रुची जी आप इसे भी प्र करना शुरू कीजिए आपकी माइग्रेंग की प्रॉलब दूर होगी तो दोस्तों जे सारी हथेली पर हमारे प्रेशर होते हैं यहां तक होते हैं यहां तक हमारे प्रेशर प्वाइंट्स होते हैं जिनने दबाकर हम अपने जो हमारा पेन है कुछ भी है उसे हम बल्कुल ठ subscribe करें दोस्तों, thank you so much.